Hello friends, welcome to my channel. आज हम सीखेंगे cube root निकालने की short tricks. उसके पहले कुछ 2 मिनट का बेसिक्स है, पहले वो देख लेते हैं। ठीक है, 1 का क्यूब 1 होता है, 2 का क्यूब 8 होता है, 3 का क्यूब 27 होता है, 4 का क्यूब 64, 5 का क्यूब 125, 6 का क्यूब 216, 7 का 343, 8 का क्यूब 512, 9 का क्यूब 729 और 10 का क्यूब 1000। ये 1 से लेके 10 तक के क्यूब आपको याद रखने पड़ेंगे। ठीक है, जब ये क्यूब याद रहेंगे तब आपको cube root की short trick इजी लगेगी। ठीक है, और एक इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर किसी नंबर का cube root आपको निकालने के लिए दिया गया है और उस नंबर का लास्ट डिजिट 1 है, तो जब आप cube root निकालेंगे तो आंसर का लास्ट डिजिट भी 1 ही होगा। 4 है तो cube root जब निकालेंगे तो लास्ट डिजिट यूनिट डिजिट 4 होगा। 5 के रिप्लेसमेंट में 5 आएगा, 6 के रिप्लेसमेंट में 6 आएगा, 9 के रिप्लेसमेंट में 9 आएगा। और यदि किसी नंबर के लास्ट में आपको 2 दिया हुआ है, ठीक है, तो जब आप उसका cube root सॉल्व करेंगे तो आपको एंड में क्या लिखना है, 2 के रिप्लेसमेंट में 8 लिखना है। ठीक है, इसका रीज़न यही दिख रहा है कि 2 का क्यूब क्या होता है, 8 होता है, 3 का क्यूब क्या होता है, 27 होता है। तो 27 में हम पूरा 27 नहीं लेते हैं, लास्ट का हमेशा यूनिट डिजिट ही काउंट करते हैं। ठीक है, अगर 3 है किसी नंबर के एंड में तो जब आप cube root निकालेंगे उस नंबर का तो आपको आखिरी में 3 के रिप्लेसमेंट में 7 लिखना होगा। ठीक है, इसके बाद 7 है तो 3 लिखना पड़ेगा। देखो बहुत ईजी है याद करना, 1 4 5 6 9, ये रिप्लेसमेंट में एज it is number आएगा। ठीक है, कोई चेंज नहीं। 2 के रिप्लेसमेंट में 8 आएगा और 8 के रिप्लेसमेंट में 2 आएगा, 3 के रिप्लेसमेंट में 7 आएगा और 7 के रिप्लेसमेंट में 3 आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। ठीक है, पहला क्वेश्चन का cube root फाइंड करेंगे। तो पहले क्या लिखा हुआ है, 7 लिखा हुआ है। ठीक है, तो 7 के रिप्लेसमेंट में क्या आता है, 7 के रिप्लेसमेंट में 3 आता है, तो हम इसको यहाँ पर 3 लिख देंगे। करेक्ट, जैसे ही 3 लिख देंगे हम लास्ट से 3 डिजिट काउंट करेंगे, 1 2 और 3। लास्ट से 3 डिजिट काउंट करने के बाद इन 3 डिजिट को हम हटा देंगे, मतलब इसको हम थोड़ी देर के लिए अवॉइड करेंगे और जो भी डिजिट बचा होगा, जो भी नंबर बचा होगा उसको चेक करेंगे। यहाँ पे कितना बचा, 12 बचा हुआ है। ठीक है, अब हम ये देखेंगे कि 12 के पहले कौन सा नंबर परफेक्ट क्यूब है। 12 के पहले अगर कौन कौन से नंबर आते हैं, 11 आता है, 10 आता है, 9 आता है, 11 परफेक्ट क्यूब है, नहीं है। 10 परफेक्ट क्यूब है, नहीं है। 9 परफेक्ट क्यूब है, नहीं है। अब क्या आता है? 8। 8 परफेक्ट क्यूब है, यस, 8 एक परफेक्ट क्यूब है। तो 12 के पहले जो परफेक्ट क्यूब आता है वो क्या है? 8। ठीक है, हमने देखा था 8 किसका क्यूब है? 8 है 2 का क्यूब। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? 2। ठीक है, 8 किसका क्यूब है? 2 का क्यूब है। तो जिसका क्यूब है उस नंबर को हमने यहाँ लिख दिया। तो इसका मतलब ये जो हमको cube root दिया हुआ था, इतना बड़ा डिजिट, ये किसका क्यूब था? 23 का क्यूब था। अगर आप 23 को 3 बार मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आंसर आएगा? 12,167। ठीक है, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट डिजिट क्या है? 7। तो 7 के रिप्लेसमेंट में क्या आएगा? 3। लिख दिया 3। अब क्या करना है? अब आखिरी से 3 डिजिट काउंट करना है। 1 2 3, ये 3 डिजिट काउंट किया और इन तीनों डिजिट को हम थोड़ी देर के लिए भूल जाएंगे। ठीक है, क्या बचा? 3 8 9। अब 3 8 9 के जस्ट पहले कौन सा क्यूब आता है? यहाँ चेक कर लो। 3 8 9 के पहले क्या आ रहा है? 3 4 3 आ रहा है। 3 8 9, यहाँ पे देखिए 3 8 9 के जस्ट पहले, जस्ट बिफोर, जस्ट पहले कौन सा क्यूब आता है? 3 4 3 परफेक्ट क्यूब है। और 3 4 3 किसका क्यूब है? 7 का क्यूब है, करेक्ट। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? 7 लिख देंगे। इसका मतलब ये जो cube root है किसका है? 73 का है, करेक्ट। चलिए अब यहाँ देख लेते हैं, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? लास्ट डिजिट है 5। हमको पता है 5 के रिप्लेसमेंट में क्या आता है? 5 ही आता है, हमने लिख दिया, करेक्ट। अब लास्ट से 3 डिजिट काउंट कीजिए, 1 2 3, ये 3 डिजिट काउंट किया। इसको क्या करना है? इग्नोर करना है। ठीक है, क्या बचा? 42। 42 के जस्ट पहले कौन सा क्यूब आता है बताइए? 42 के जस्ट पहले आता है 27, ठीक है, जो कि एक परफेक्ट क्यूब है। किसका परफेक्ट क्यूब है ये? 3 का परफेक्ट क्यूब है। ठीक है, तो 42 के पहले आता है 27 और 27 किसका परफेक्ट क्यूब है? 3 का। तो हम ये 3 कहाँ पे लिख देंगे? यहाँ लिख देंगे। ठीक है, तो ये जो हमको नंबर दिया हुआ है ये 35 का 3 बार मल्टीप्लाई करने पर आएगा। ठीक है, चलिए अब ये वाला देखते हैं। 3 लिखा हुआ है, 3 का रिप्लेसमेंट में कौन सा नंबर आता है? 7 आता है। अब हम लास्ट से 3 डिजिट काउंट करेंगे, 1 2 3, 3 डिजिट काउंट किया और तीनों को हम थोड़ी देर के लिए भूल गए। 185 के जस्ट पहले कौन सा परफेक्ट क्यूब है? 185 के जस्ट पहले कौन सा परफेक्ट क्यूब आता है? 125 आता है। आता है कि नहीं आता है? 185 के जस्ट पहले देखिए, 185 के पहले आता है 125, है ना, क्योंकि इसके बाद तो 216 आ जाएगा, ये तो बड़ा बड़ा नंबर हो जाएगा 185 से। हमको जस्ट पहले का परफेक्ट क्यूब देखना होता है, बाद का परफेक्ट क्यूब नहीं देखते। तो 125 किसका क्यूब है? 5 का क्यूब है, तो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया? 5 लिख दिया। इसका मतलब इस नंबर का cube root सॉल्व करेंगे तो 57 आएगा। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्लियर? लास्ट में क्या लिखा हुआ है? 2 लिखा हुआ है। यहाँ देखिए 2 के रिप्लेसमेंट में कौन सा नंबर आता है? 2 के रिप्लेसमेंट में 8 आता है। ठीक है, हमने यहाँ पे क्या किया, 2 के रिप्लेसमेंट में 8 लिख दिया। ठीक है, अब हम काउंट करेंगे, क्या करेंगे, लास्ट से 3 डिजिट काउंट करेंगे। काउंट कीजिए 1 2 3, 3 डिजिट काउंट किया और तीनों को हम भूल गए। अब क्या आया? 3 1 4। 3 1 4 से जस्ट पहले कौन सा वाला परफेक्ट क्यूब होगा, आप देख के बताइए। 314 से छोटा नंबर कौन सा है? 314 से बड़ा है 343, तो ये तो हम नहीं लेंगे। इससे छोटा नंबर कौन सा है? 216 है। 216 परफेक्ट क्यूब है। क्लियर? 216 परफेक्ट क्यूब है। 216 किसका क्यूब है? 6 का क्यूब है, है ना, तो हम 6 को यहाँ पे लिख देंगे। इसका मतलब ये जो नंबर है 68 का क्यूब है, करेक्ट। इसका हम cube root निकालेंगे इतने बड़े नंबर का, तो क्या आंसर आएगा? 68। 68 को 3 टाइम मल्टीप्लाई करने पर आएगा 314432, इतना बड़ा डिजिट आएगा। ठीक है, चलिए अब हम लास्ट में देखते हैं। यहाँ पे लास्ट में क्या लिखा हुआ है? 9 लिखा हुआ है। तो 9 के रिप्लेसमेंट में क्या आता है? 9 ही आता है। हमने यहाँ पे देखा था अभी, 9 के रिप्लेसमेंट में क्या आता है? 9 आता है। हमने यहाँ 9 लिख दिया। ठीक है, अब लास्ट से 3 डिजिट काउंट कीजिए, 1 2 3, ये 3 डिजिट हमने काउंट किया और इसको इग्नोर कर दिया। क्लियर? क्या बचा? 493। अब 493 के जस्ट पहले कौन सा नंबर आता है बताइए? 493 के जस्ट पहले कौन सा आएगा? यहाँ देखिए टेबल में 493 के पहले आएगा 343। ठीक है, जस्ट परफेक्ट क्यूब कौन सा है? 493 के पहले का परफेक्ट क्यूब है 343। ठीक है, और ये 343 किसका क्यूब है? ये है 7 का क्यूब। जिसका क्यूब है वो नंबर हमने यहाँ लिख दिया। इसका मतलब 79 हमारा आंसर है। ठीक है, ऐसे ही हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। 9 दिया हुआ है, 9 के रिप्लेसमेंट में 9 ही आता है। लास्ट से 3 डिजिट काउंट करिए, 1 2 3, ये 3 डिजिट काउंट किया और तीनों को हमने इग्नोर कर दिया। क्लियर? क्या बचा? 970 बचा। अब 970 के जस्ट पहले कौन सा परफेक्ट क्यूब होता है देख लीजिए। 970 के जस्ट पहले का परफेक्ट क्यूब है 729।
729। 729 किसका परफेक्ट क्यूब है? 9 का परफेक्ट क्यूब है। तो हमने ये जो 9 जो है यहाँ लिख दिया, इसका मतलब 99 हमारा आंसर है। अब यहाँ देखते हैं 7, 7 के रिप्लेसमेंट में कौन सा नंबर आता है? 7 के रिप्लेसमेंट में आता है 3, ठीक है, हमने यहाँ लिख दिया 3। अब लास्ट से 3 डिजिट लिखिए, काउंट कीजिए, 1 2 3, 3 डिजिट काउंट किया और तीनों को हमने इग्नोर कर दिया। क्या बचा? 804। 804 के जस्ट पहले कौन सा परफेक्ट क्यूब है देख लेते हैं। यहाँ पे 804 के जस्ट पहले है 729, ठीक है, 729 इसके जस्ट पहले का परफेक्ट क्यूब है। और 729 किसका क्यूब है? 9 का क्यूब है, है कि नहीं? तो हम ये 9 को कहाँ लिख देंगे? यहाँ लिख देंगे। तो ये जो नंबर दिया हुआ था वो 93 का cube root है, ठीक है, यही इसका आंसर है, ठीक है। अब यहाँ पे दो क्वेश्चन और बचे हैं, सॉल्व करते हैं। अब आप मुझे बताइए 7 के रिप्लेसमेंट में क्या आएगा? 3, गुड। इसके बाद 1 2 3, लास्ट से 3 डिजिट काउंट किया और तीनों को इग्नोर कर दिया, क्या आया? 79। 79 के जस्ट पहले कौन सा परफेक्ट क्यूब होता है बताएं मुझे। टेबल देखिए, 79 के जस्ट पहले आता है 64, ठीक है, इसके जस्ट पहले आएगा 64। और 64 किसका परफेक्ट क्यूब है? 4 का परफेक्ट क्यूब है, तो हमने यहाँ पर 4 लिख दिया। इसका मतलब ये आंसर किसका है? ये 43 का 3 टाइम मल्टीप्लाई करने पे 79,507 आएगा, ठीक है। अब हम ये वाला देखते हैं, 5, 5 के रिप्लेसमेंट में 5 ही आता है। लास्ट से 3 डिजिट लिखिए, काउंट कीजिए, 1 2 3, तीनों को काउंट किया और हमने तीनों को इग्नोर कर दिया। अब क्या बचा? 614। 614 के जस्ट पहले कौन सा नंबर आता है? 614 के पहले परफेक्ट क्यूब है 512, क्लियर। तो ये हमने 512 यहाँ लिखा। 512 किसका परफेक्ट क्यूब है? 512 किसका परफेक्ट क्यूब है? देखिए यहाँ पे 8 का परफेक्ट क्यूब है, ठीक है, 8 का परफेक्ट क्यूब है, तो ये 8 हमने यहाँ पर लिख दिया। इसका मतलब 85 का आप 3 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो 6,40,125 आंसर आएगा। तो ये था cube root फाइंड करने का short trick. I hope आप इस short trick को समझ गए होंगे। इसके लिए आपको कुछ दो ही बेसिक्स याद रखने हैं, जैसे 1 से लेके 10 तक का क्यूब याद होना चाहिए आपको, और इसके अलावा आपको ये याद रखना है कि 1 के रिप्लेसमेंट में 1 आएगा, 4 के रिप्लेसमेंट में 4 आएगा, 2 के रिप्लेसमेंट में 8 आएगा। तो आप इस short trick की हेल्प से ईजिली किसी भी बड़े से बड़े नंबर का cube root फाइंड कर सकते हैं।
तो आज का वीडियो यहीं तक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलेगा, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते हैं। Thank you.